स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस YouTube चैनल में। आप देख रहे हैं J.H. Sirclasses। दोस्तों, पिछले लेक्चर तक आपने पूरी तरह से समझ लिया था कि ecosystem क्या है, ecosystem का वर्गीकरण कैसे किया जाता है और एक ecosystem यानी कि पॉन्ड ecosystem का पूरा विस्तार भी आपने समझ लिया था। और पॉन्ड ecosystem को देख करके आप किसी भी ecosystem को खुद से कैसे बनाना है ये भी आपने समझ लिया था। अगर आप वो video नहीं देखे हैं तो तुरंत आई बटन पर क्लिक करके पहले वो video देख लीजिए, तभी आप ये video समझ पाएंगे। तो अगर आप वो video देखे हैं तो आइए देखिए इस video में क्या पढ़ना है। तो जब आप ecosystem पूरी तरह से समझ जाते हैं तो इसके बाद भी कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक बच जाते हैं जिसे आपको पढ़ना पड़ता है। जैसे ecosystem में ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है और ecosystem में खाद्य जाल और खाद्य श्रृंखला क्या है, यानी कि फूड वेब और फूड चेन क्या है। इसके बाद इकोलॉजिकल पिरामिड क्या है। फिर इसके बाद ecosystem में जो पोषक तत्व होते हैं उनकी साइक्लिंग कैसे होती है, यानी कि उनका चक्रीकरण कैसे होता है। तो ये तीन टॉपिक तो क्रमशः हम अगले video में बताएंगे। इस video में हम पूरा अच्छे से आपको विस्तार से समझाएंगे कि ऊर्जा का प्रवाह ecosystem में कैसे होता है। जितने भी क्वेश्चन इससे बन सकते हैं उन सारे क्वेश्चन को मैं बताऊंगा। इससे आने वाले कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में छूटेगा नहीं। तो ecosystem में ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है, इसमें सबसे पहले हम बताएंगे कि प्रवाह है क्या, यानी कि ऊर्जा का प्रवाह क्या है। फिर इसके बाद बताएंगे ऊर्जा के प्रवाह की प्रक्रिया क्या होती है। फिर इसके बाद बताएंगे कि ऊर्जा प्रवाह में 10% का नियम क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे बताएंगे। इसके बाद हम बताएंगे कि क्या बायोलॉजिकल सिस्टम में यानी कि ecosystem में ऊर्जा का प्रवाह उष्मागतिकी के नियमानुसार होता है, अगर होता है तो कैसे होता है। तो हम ecosystem में कैसे उष्मागतिकी का नियम लागू होता है ये भी बताएंगे और क्या है उष्मागतिकी का नियम ये भी बताएंगे। तो पूरा video आपको देखना ही पड़ेगा पूरा समझने के लिए। अब ठीक ठाक तो है नहीं कि तुरंत मज़ा आना शुरू हो जाए, मज़ा इसमें भी आएगा लेकिन बाद में आएगा, इसमें आपको धैर्य रखना पड़ेगा। तो चलिए आपको हम बताएं कि ऊर्जा का प्रवाह क्या है। ऊर्जा का प्रवाह समझने से पहले आप सबसे पहले ये समझ लीजिए कि प्रवाह क्या है। तो आइए हम एक व्यवहारिक एग्जाम्पल से आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए कोई ऐसे ढालू ज़मीन बनी हो सीढ़ी की तरह से, और यहाँ पर एक गड्ढे टाइप का बनाया गया हो, ये मिट्टी है, और आप किसी पात्र से, मान लीजिए बाल्टी से यहाँ पर पानी गिरा रहे हैं और ये पानी ऐसे गिरते हुए यहाँ से ऐसे गिरते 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 इस गड्ढे तक जाएगा। और आप पानी फिर यहाँ से उठाइए, फिर यहाँ पर गिराइए, तो ऐसे पानी गिरेगा, ऐसे फिर गड्ढे तक चला जाएगा। यही है फ्लो। फ्लो का मतलब बहना। देखिए स्टेप बाय स्टेप, यानी इस स्तर से इस स्तर पे आया, फिर इस स्तर से इस स्तर पर, फिर यहाँ से यहाँ। तो जितना पानी आप यहाँ पर गिराएंगे उतना पानी इस गड्ढे तक नहीं पहुँचेगा, कुछ पानी तो रास्ते में ही खर्च हो जाएगा। तो इसी तरह से बिल्कुल ऊर्जा का भी फ्लो होता है, जितनी ऊर्जा यहाँ से चलती है उतनी ऊर्जा यहाँ तक पहुँचती नहीं है। तो फ्लो क्या होता है आप इस व्यवहारिक यानी पानी वाले उदाहरण से आपने समझा। अब आइए देखिए कि Ecosystem में ऊर्जा का प्रवाह क्या है। तो देखिए, बाह्य वातावरण से विभिन्न जीवों के माध्यम से पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश तथा वहाँ से फिर बाह्य वातावरण में ऊर्जा का वापस लौट आना ही पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कहलाता है। सीधा सीधा आपको इतना ही समझ लेना है कि बाह्य वातावरण से यानी कि एटमॉस्फेयर से एनर्जी आई और इकोलॉजिकल सिस्टम यानी Ecosystem में प्रवेश करते हुए बाह्य वातावरण में ऊर्जा का निकल जाना Ecosystem में ऊर्जा का प्रवाह कहलाता है। एक लाइन में समझिए कि बाह्य वातावरण से ऊर्जा आई और Ecosystem में गई, फिर बाह्य वातावरण में निकल गई। यही ऊर्जा का प्रवाह है Ecosystem में। तो ऊर्जा का प्रवाह क्या है ये तो आपने समझ लिया। अब आइए हम आपको बताएं कि Ecosystem में ऊर्जा के प्रवाह की प्रक्रिया क्या है, यानी process of energy flow in ecosystem. तो एनर्जी फ्लो की प्रोसेस क्या है ये तो अभी इस फिगर के माध्यम से समझेंगे। पहले कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसे आप समझ लीजिए। जैसे देखिए है, पारिस्थितिक तंत्र में सूर्य ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है। तो किसी भी Ecosystem के लिए जो सूर्य है वही एक ऊर्जा का मात्र स्रोत है। यह आप नोट कर लीजिए, याद रहे आपको। फिर इसके बाद है, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का रूपांतरण प्रकाश ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा और फिर इसके बाद ताप ऊर्जा में होती है। देखिए यहाँ पर जो ये सन के पास एनर्जी है यानी सूर्य के पास एनर्जी है, वह एक रेडिएशन एनर्जी है, यानी कि लाइट एनर्जी जिसे आप प्रकाश ऊर्जा कहते हैं। तो Ecosystem में जो हरे पेड़ पौधे होते हैं वो प्रकाश लेते हैं यानी कि सनलाइट लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर से लेते हैं और फिर नीचे से पानी लेते हैं। इन सबसे एक प्रोसेस होती है फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण, और प्रकाश संश्लेषण में बनता है ग्लूकोज। ये है ग्लूकोज यानी कि कार्बोहाइड्रेट। तो ये जो कार्बोहाइड्रेट बनता है एक रासायनिक पदार्थ होता है और इसमें भी एनर्जी है। तो अभी आपने देखा कि ये जो लाइट एनर्जी थी वो केमिकल एनर्जी में बदल गई, यानी कि ग्लूकोज एक प्रकार का केमिकल है और यही लाइट एनर्जी अब बदल गई केमिकल एनर्जी में। तो आपने देखा कि इसका जो रूपांतरण होता है वह प्रकाश ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा से फिर रासायनिक ऊर्जा। अब फिर देखिए ये जब इसका हरे पौधों को जब ये प्राइमरी कंज्यूमर यानी कि प्रथम उपभोक्ता इसको कंज्यूम करेंगे तो इनकी बॉडी में हीट भी होती है, यानी कि इनकी बॉडी में कुछ ना कुछ टेम्परेचर होता है। तो फिर आप देखें कि यही जो है केमिकल एनर्जी बाद में ताप ऊर्जा में बदल गई। फिर इसके बाद देखिए जलीय paristhitiki Tantra में सौर ऊर्जा का सर्वाधिक उपयोग किया जाता है, यानी कि बहुत सारे paristhitiki Tantra होते हैं लेकिन उसमें जो जलीय paristhitiki Tantra है उसमें ऊर्जा का प्रयोग यानी कि सनलाइट का प्रयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है। और आपको पता है जलीय paristhitiki Tantra में जो प्रोड्यूसर होते हैं, जो सनलाइट का यूज करते हैं, पौधे होते हैं, वो शैवाल ही मुख्य होते हैं। और कुछ जो है छोटे छोटे पौधे होते हैं जो पानी में तैरते रहते हैं, तो ये पौधे बहुत ज़्यादा सनलाइट का यूज करते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कि जलीय paristhitiki Tantra में सनलाइट का यूज सबसे ज़्यादा किया जाता है। और ये आप याद किए रहिए, प्रकाश ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा और ताप ऊर्जा। इसके बाद फिर देखिए है नेक्स्ट, केवल एक परसेंट सौर ऊर्जा पौधों द्वारा लिया जाता है। सनलाइट तो बहुत ज़्यादा होती है लेकिन पूरी सनलाइट पौधों के द्वारा यूज नहीं की जाती है, केवल एक परसेंट सनलाइट ही पौधों के द्वारा यूज की जाती है। अब देखिए एनर्जी सबसे पहले सूरज में होती है और सूर्य से ये रेडिएशन एनर्जी यानी कि लाइट एनर्जी या प्रकाश ऊर्जा सबसे पहले प्रोड्यूसर में यानी कि हरे पेड़ पौधों में जाती है। किस प्रक्रिया के दौरान जाती है? फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान। अब जैसे हम एक किसी घास के मैदान की बात करें तो उसमें जो पेड़ पौधे होंगे वो छोटे-छोटे पौधे हो सकते हैं या घास के पौधे हो सकते हैं, और उसमें जो प्राइमरी कंज्यूमर यानी कि प्राथमिक उपभोक्ता होगा वो टिड्डा होगा, यानी कि ऐसे टिड्डे जैसे छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े हो सकते हैं, तो वो पौधों को खाएंगे। अब देखिए इस पौधे में जो एनर्जी थी वो चली गई प्राइमरी कंज्यूमर में यानी कि प्राथमिक उपभोक्ता में। अब फिर इसके बाद देखिए इस प्राथमिक उपभोक्ता को द्वितीयक उपभोक्ता खाएगा। तो अभी आपने देखा था घास के मैदान की बात की जा रही है, तो घास के मैदान में जो प्राथमिक उपभोक्ता थे वो टिड्डे जैसे और कीड़े मकोड़े थे, और जो द्वितीयक उपभोक्ता थे वो मेढक है। तो टिड्डा, टिड्डे को कौन खाएगा? मेढक खाएगा। अब टिड्डे से फिर एनर्जी किस में चली गई? मेढक में। अभी देखिए आप यहाँ स्तर, एक स्तर से दूसरे स्तर पर फ्लो हो रहा था ना, बिल्कुल उसी तरह से देखिए प्रोड्यूसर से प्राइमरी कंज्यूमर और प्राइमरी कंज्यूमर से सेकेंडरी कंज्यूमर, यानी कि उत्पादक से प्राथमिक उपभोक्ता और प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीयक उपभोक्ता। यहाँ पर आप एक बात ये भी याद रखिए कि प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं वो हर्बीवोरस होते हैं, यानी शाकाहारी, और जो द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं वो मांसाहारी या सर्वाहारी भी हो सकते हैं। अब देखिए तृतीयक उपभोक्ता यानी कि जो द्वितीयक उपभोक्ता है अब उसको कौन खाएगा? तृतीयक उपभोक्ता यानी कि अगर घास के मैदान की बात है तो इस मेढक को स्नेक खाएगा, यानी कि सांप। अब जो मेढक के अंदर एनर्जी थी वो अब चली गई सांप के अंदर, और फिर इसके बाद देखिए इस सांप को खाएगा मयूर यानी कि मोर, जो सर्वोच्च उपभोक्ता है। सर्वोच्च उपभोक्ता का मतलब टॉप कार्निवोरस। अब इसे खाने वाला घास के मैदान में कोई और नहीं है। और यहाँ पर एक बात आप और समझ लीजिए, ट्रॉफिक लेवल क्या होता है। तो जो पोषी, पोषण का स्तर है, ट्रॉफिक लेवल मीन्स होता है पोषी स्तर। तो जो प्रोड्यूसर होते हैं यानी उत्पादक, उनको फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल, और जो प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं उन्हें सेकेंड ट्रॉफिक लेवल, और जो सेकेंडरी कंज्यूमर होते हैं उन्हें थर्ड ट्रॉफिक लेवल, और जो टर्शियरी कंज्यूमर होते हैं उन्हें फोर्थ ट्रॉफिक लेवल, और जो टॉप कंज्यूमर्स होते हैं उन्हें फिफ्थ ट्रॉफिक लेवल कहते हैं। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, कंफ्यूज हो जाते हैं कभी-कभी कि प्राइमरी कंज्यूमर तो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल, ऐसा नहीं है। Primary consumer second trophic level, ये जो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पर होते हैं वो प्रोड्यूसर होते हैं। वही बात यहाँ पर है, सेकेंडरी कंज्यूमर तो थर्ड ट्रॉफिक लेवल और टर्शियरी कंज्यूमर तो फोर्थ ट्रॉफिक लेवल। ये आपको पूरी तरह से ध्यान रखना है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये है ऊर्जा के प्रवाह की प्रक्रिया। अब आइए हम आपको बता देते हैं कि 10% लॉ यानी कि 10% ऊर्जा प्रवाह का नियम क्या है। तो 10% ऊर्जा प्रवाह का नियम जो है वो लिंडमान नामक साइंटिस्ट ने दिया था। ये बात आप नोट कर लीजिए, पूछा गया है। अब फिर देखिए दस परसेंट ऊर्जा के प्रवाह का नियम है क्या? तो चलिए घास के मैदान की बात की जा रही थी, तो अगर घास के पौधे हैं, अगर उसमें कुल एनर्जी दस हज़ार किलो कैलोरी है, मान लीजिए एक ऐसा मानक लिया गया है दस हज़ार किलो कैलोरी। किलो कैलोरी का मतलब एक ऊर्जा का मात्रक है, बड़ा मात्रक, छोटा मात्रक जो है कैलोरी होता है और बड़ा मात्रक किलो कैलोरी होता है, जैसे ग्राम और किलोग्राम। तो जो घास के मैदान में जो एनर्जी है वो अगर दस हज़ार किलो कैलोरी है तो इन घास के पौधों से कीड़े में, कीड़े मकोड़े में ये जो एनर्जी ट्रांसफ़र होगी इसका केवल दस परसेंट यानी कि एक हज़ार किलो कैलोरी एनर्जी इसमें ट्रांसफ़र होगी। बाकी नब्बे परसेंट एनर्जी इनके बायोलॉजिकल सिस्टम को संचालित करने के लिए या हीट के रूप में फिर से एटमॉस्फेयर में मुक्त हो जाएगी। और फिर दस परसेंट एनर्जी जो है ये स्टोर हो जाएगी। अब दस हज़ार का दस परसेंट एक हज़ार है और फिर इन कीड़े मकोड़े को खाएंगे मेढक, तो इसकी केवल दस परसेंट एनर्जी ही इस मेढक में ट्रांसफ़र होगी, बाकी नब्बे परसेंट एनर्जी फिर जो है वो मुक्त हो जाएगी, यानी कि ख़त्म हो जाएगी। किस काम में? हीट में, या फिर इन कीड़ों मकोड़े के अंदर जो विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाएं चलती हैं उसमें ख़त्म हो जाएगी। और फिर इसके बाद देखिए मेढक से जब ये सर्प खाएगा मेढक को तो इसकी दस परसेंट एनर्जी जाएगी सर्प में, तो एक हज़ार का दस परसेंट फिर कितना हो गया सौ किलो कैलोरी, और फिर इसका दस परसेंट हो जाएगा दस किलो कैलोरी, और फिर नब्बे परसेंट एनर्जी ऐसे एटमॉस्फेयर में मुक्त हो जाएगी, तो फिर दस परसेंट एनर्जी ही बचेगी, तो दस परसेंट का दस परसेंट एक किलो कैलोरी आएगा। और फिर इन सब के अंदर जो स्टोर एनर्जी है, मान लीजिए मेढक, हर मेढक को तो सर्प खा नहीं जाएगा, हर कीड़े मकोड़े को तो मेढक खा नहीं जाएगा, अगर इनकी मृत्यु हुई तो भी इसके अंदर तो दस परसेंट की एनर्जी बची थी ना, तो जो घास की एनर्जी है या कीड़े मकोड़े के अंदर या मेढक के अंदर, सर्प के अंदर या मयूर के अंदर, जितने भी प्राणी हैं घास के मैदान में, उन सब के अंदर स्टोर एनर्जी अगर वो किसी के द्वारा खाए नहीं गए तो अपघटनकर्ता के द्वारा वो फिर से अपघटित कर दिए जाएंगे और फिर एटमॉस्फेयर में ये एनर्जी मुक्त हो जाएगी। तो आपने वही सिस्टम देखा कि यहाँ से वाटर चल रहा था, फ्लो हो रहा था, ऐसे फ्लो होते होते इस गड्ढे में आया, फिर यहाँ गया, फिर ऐसे, तो इस तरह से दस परसेंट नियम लागू होता है। यानी कि आप सीधा सीधा समझिए कि एक स्तर से दूसरे स्तर में अगर एनर्जी ट्रांसफ़र होती है तो केवल दस परसेंट ही ट्रांसफ़र होती है, बल्कि नब्बे परसेंट एनर्जी यूज कर ली जाती है या फिर दूसरे काम में खर्च कर दी जाती है। तो यह है दस परसेंट नियम। अब ऊर्जा के प्रवाह में उष्मागतिकी का नियम क्या कहता है और उष्मागतिकी का नियम लागू कैसे होता है, अब ये हम बताएंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि उष्मागतिकी का नियम क्या है और इस बायोलॉजिकल सिस्टम में अप्लाई कैसे होता है। तो उष्मागतिकी के मुख्य दो नियम, जिसमें प्रथम नियम है पूरे ब्रह्मांड की ऊर्जा नियत है, ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है तथा ना तो नष्ट किया जा सकता है, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। यानी कि ब्रह्मांड में जितनी भी एनर्जी पाई जाती है वो नियत है, उसे ना तो बढ़ाया जा सकता है और ना ही घटाया जा सकता है, केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। तो आपने सुना है कि energy can be neither created nor destroy, it is change only one form to another form. तो अब देखिए, ये जो प्रथम नियम है कि ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। तो पहला नियम देखिए हम कैसे ecosystem में अप्लाई कर रहे हैं। तो देखिए, जो भी ब्रह्मांड में एनर्जी थी उसमें ना तो नष्ट किया गया और ना ही उत्पन्न किया गया, केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला गया। एक रूप में, एक रूप से मतलब यहाँ पर रेडिएशन एनर्जी थी यानी कि लाइट एनर्जी, अब वह बदल गई केमिकल एनर्जी में। कुछ भी इसमें नष्ट या फिर उत्पन्न नहीं किया गया। फिर इसके बाद जो है, अब जो ये एनर्जी यानी कि जो केमिकल एनर्जी है, अब इस प्राइमरी कंज्यूमर के बॉडी में जब गई तो इस बॉडी, इसकी बॉडी में कुछ हीट है। तो अब देखिए, अब ये केमिकल एनर्जी आगे जा कर के उष्मा ऊर्जा में बदल गई, यानी कि हीट एनर्जी में बदल गई। तो आपने देखा बायोलॉजिकल सिस्टम यानी ecosystem में भी देखा कि ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया गया और ना ही नष्ट किया गया, बस एक रूप से दूसरे, दूसरे रूप से तीसरे रूप में बदल दिया गया। तो आप समझ गए कि उष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या है और ecosystem में अप्लाई कैसे हुआ। अब आइए देखते हैं उष्मागतिकी का दूसरा नियम क्या है और वो कैसे अप्लाई होता है। तो उष्मागतिकी का दूसरा नियम है, ऊर्जा की कुल मात्रा एक रूप से दूसरे रूप में नहीं बदला जा सकता है। ऊर्जा की कुछ मात्रा वातावरण में मुक्त हो जाती है। यानी कि अगर ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में आप बदल रहे हैं तो पहले रूप में जितनी एनर्जी थी उतनी एनर्जी दूसरे रूप में बदल नहीं सकती है, बल्कि कुछ एनर्जी एटमॉस्फेयर में मुक्त हो जाती है। जैसे देखिए यहाँ पर जितनी एनर्जी सनलाइट में थी, क्या उतनी एनर्जी पौधों में चली गई? नहीं गई। अब ये बताइए कि जितनी एनर्जी इन पौधों में थी, उत्पादक में थी, यहाँ पर देखिए दस हज़ार किलो कैलोरी है, तो क्या ये एनर्जी जब कीड़े मकोड़े में गई तो क्या दस हज़ार किलो कैलोरी बची? नहीं बची। दस हज़ार किलो कैलोरी का कितना हो गया? एक हज़ार किलो कैलोरी। तो जो टोटल एनर्जी है वह वर्क में या फिर दूसरे रूप में बदलते समय पूरा की पूरा एनर्जी बदली नहीं जा सकती है, कुछ एनर्जी एटमॉस्फेयर में मुक्त हो जाती है। तो इसको भी आइए एक व्यवहारिक उदाहरण से समझिए। अगर आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में चेंज कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए अगर आप लाइट से पंखा चला रहे हैं तो पूरी की पूरी लाइट एनर्जी यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी पंखे को चलाने में खर्च नहीं होगी, बल्कि जो पंखे का डायनमो पीछे होता है वो भी हीट होता है, तो हीट के रूप में कुछ इलेक्ट्रिकल एनर्जी वहाँ पर नष्ट हो रही है और फिर कुछ एनर्जी पंखे को चलाने में लग रही है। तो ऐसे बायोलॉजिकल सिस्टम में भी होता है, जितनी भी जितनी एनर्जी घास के पौधों में थी उतनी एनर्जी कीड़े मकोड़े में नहीं गई, और जितनी एनर्जी कीड़े मकोड़े में थी उतनी मेढक में नहीं गई। और दूसरा नियम यही कहता है कि ऊर्जा की कुल मात्रा एक रूप से दूसरे रूप में नहीं बदला जा सकता है। तो उष्मागतिकी का नियम ecosystem में कैसे अप्लाई होता है ये भी आप समझ गए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। अगर video आपको समझ में आया हो तो आप चैनल को subscribe कर bell icon प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हर चैनल पर ऐसे क्लियर कट video शायद नहीं मिल सकते हैं। तो आपको फिर ऐसे video की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। पूरा video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.